तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं encapsulation के बारे में। अभी तक हम लोग एक्सेस मॉडिफायर सीख चुके हैं जो कि पब्लिक, प्राइवेट, प्रोटेक्टेड, डिफॉल्ट थे एंड उनमें क्या डिफरेंस था ये हम लोग लास्ट वीडियो में कवर अप कर चुके हैं। अगर आपको एक्सेस मॉडिफायर्स नहीं आते हैं तो मैं आपको बता दूं, encapsulation सीखने के लिए एक जो की चीज है, मतलब एक जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो एक्सेस मॉडिफायर्स है। अगर आपको वो नहीं आता है प्लीज जाके मेरे उस वीडियो को चेकआउट कीजिए या फिर आप कहीं से भी उसको सीखिए, लेकिन for encapsulation please try to learn that. Okay, तो आज सबसे पहले बात करते हैं encapsulation होता क्या है एंड then फिर बात करते हैं उसको कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। ये कंप्लीट वीडियो रहने वाला है encapsulation के ऊपर एंड इसको देखने के बाद आई डोंट थिंक सो आपको इंटरनेट पे कोई दूसरा वीडियो देखना पड़ेगा encapsulation को लेके। सारी चीजें कवर अप करेंगे बिल्कुल जीरो से कंप्लीट तक। ओके, सबसे पहले सबसे पहले बात करते हैं encapsulation होता क्या है। तो इसमें एक वर्ड छिपा हुआ है, capsule, C A P S U L E, capsule. अच्छा, कैप्सूल का जो शेप होता है वो कुछ इस टाइप का होता है, ठीक है। एंड ये जो कैप्सूल होता है इसके अंदर आपकी different types of medicine mixed होती हैं, ठीक है। वो कुछ भी मतलब दो तीन दवाइयों का मिक्सचर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली समझाने वाली बात क्या है, यहाँ से कुछ जो की टेक अवे लेना है वो ये लेना है कि हमने बहुत सारी चीज़ों को, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को मिक्स करके या फिर एक साथ रख के किसी एक चीज़ के अंदर बाइंड कर दिया, ठीक है। उसको मैंने एक कवरिंग के अंदर बाइंड कर दिया एंड अब जब मैं इसको ले रहा हूं, अब जब मैं इसको इंटेक कर रहा हूं या कंज्यूम कर रहा हूं, तो मेरे को सारी चीजें एक साथ मिल जा रही हैं, ठीक है। इसी चीज को हम encapsulation बोलते हैं। मतलब आपके जो डेटा मेंबर्स हैं, आपके डेटा मेंबर्स जो हैं, डेटा मेंबर्स कौन कौन से होते हैं? आपके वेरिएबल्स, किसी भी क्लास के, किसी भी क्लास के वेरिएबल्स, उसके मेथड्स, इनको आपने एक साथ बाइंड कर दिया और उस बाइंडिंग को आपने कस्टमर को दिया, ठीक है। इसको हम लोग encapsulation बोलते हैं, बाइंडिंग ऑफ डेटा आइटम्स। इसको हम अ, अगर शॉर्ट टर्म्स में बात करें तो encapsulation को हम लोग बोलते हैं डेटा बाइंडिंग या फिर binding of data items and methods together. अभी बात करेंगे, धीरे धीरे बढ़ेंगे आगे कि हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्या नेसेसिटी है, वो सब भी बात करेंगे, ठीक है। ओके, अब इसका बेनिफिट क्या रहने वाला है? इसका बेनिफिट, सबसे पहला बेनिफिट जो है वो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से है। हमारा कोड और ज़्यादा सिक्योर हो जाता है, ठीक है। कैसे होगा वो अभी बात करेंगे। एक तो हमारा ईज हो जाता है क्योंकि हमारे सारे डेटा मेंबर्स, हमारे सारे मेथड्स, सारे वेरिएबल्स एक ही क्लास के अंदर बाइंडेड होते हैं और हमारा कोड जो है वो और सिक्योर हो जाता है। अब encapsulation को अचीव कैसे करा जाता है, मतलब encapsulation का कोड जो है वो बाकी कोड से अलग कैसे है, ये जो पर्टिकुलर प्रोसेस है इसको कैसे करा जाए। देखो कैसे करा जाता है मैं बताता हूँ। मान के चलो आपके पास एक क्लास है, क्लास स्टूडेंट, स्टूडेंट नाम की एक क्लास है।
इस क्लास के पास दो तीन डेटा मेंबर्स है। फॉर एग्जांपल एक है आपका स्ट्रिंग नेम जो कि स्टूडेंट का नेम स्टोर कराएगा, ठीक है। एक है इंट एज जो कि स्टूडेंट की एज स्टोर कराएगा, एंड एक है आपका int roll number for example. अब ये जो है मेरे, ये मेरे डेटा मेंबर्स हैं। अब मैं चाहता हूं कि मैं इन डेटा मेंबर्स को और जो मेरे मेथड्स हैं जिनके थ्रू मैं इन डेटा मेंबर्स को एक्सेस कर पाऊंगा, उनको मैं सबको इसी क्लास के अंदर बाइंड कर दूं, सो दैट जब इस क्लास का ऑब्जेक्ट बने तब उस ऑब्जेक्ट की हेल्प से मैं सारी चीजों को एक्सेस कर पाऊं। देखो यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट आता है, आपके लिए थोड़ा सा और ओपन अप कर देता हूँ। यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट आता है वो आता है Getter और Setter का, Getter and Setter का। ये बहुत इंपॉर्टेंट है एंड ये आपको पता होने चाहिए। Getter और Setter क्या करते हैं, आप क्या करते हो, आप अपने जितने भी डेटा मेंबर्स हैं, जितने भी वेरिएबल्स हैं या जितने भी मेथड्स हैं, उनको आप छिपा लेते हो। मेनली वेरिएबल्स की बात हो रही है, उनको आप क्या कर लेते हो, हाइड कर लेते हो। और आप यूजर के सामने सिर्फ दो चीजें ओपन करते हो, एक करते हो गेट और एक करते हो सेट। अगर उसे किसी भी डेटा मेंबर की वैल्यू देखनी है, अगर उसे मान के चलो स्टूडेंट का नाम देखना है, तो वो इस गेट मेथड के थ्रू ही देख पाएगा, वो डायरेक्टली ऑब्जेक्ट की हेल्प से इस नेम नाम के वेरिएबल को एक्सेस नहीं कर पाएगा। और अगर उसको ये नाम की वैल्यू सेट करनी है, मान के चलो इस नेम में उसको राहुल डालना है, तो वो इस सेट मेथड से ही कर पाएगा, वो डायरेक्टली ऑब्जेक्ट बना के इस नेम नाम के वेरिएबल के अंदर वैल्यू नहीं डाल सकता है। ये बेसिक आइडिया है। तो Getter और Setter, Getter गेट एक मेथड होगा जो कि वैल्यू को गेट कराएगा यूजर को, मतलब प्रिंट करके देगा या फिर उसको वैल्यू प्रोवाइड करेगा, रिटर्न करेगा। और सेट एक मेथड होगा जो कि वैल्यूज को इनिशियलाइज करने के काम आएगा, ठीक है। तो encapsulation करने के लिए गेट और सेट मेथड आपको क्लियर होने चाहिए कि गेट क्या करता है और सेट क्या करता है। अभी हम ये मेथड्स बनाएंगे भी बैठ के, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, अब देखो यहाँ पे मैंने ये जो वेरिएबल्स बनाए हैं नेम, एज और रोल नंबर, ये तीनों के तीनों के पीछे अभी कोई एक्सेस मॉडिफायर नहीं लगाया है। एक्सेस मॉडिफायर कौन कौन से होते हैं? Public, private, protected and default. अभी इनके पीछे इनमें से मैंने कोई एक्सेस मॉडिफायर नहीं लगाया। और ये चीज मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताई थी कि अगर पीछे कोई एक्सेस मॉडिफायर ना लगा हो तो वो बाय डिफॉल्ट डिफॉल्ट वाला एक्सेस मॉडिफायर होता है, उसको डिफॉल्ट लेते हैं। एंड डिफॉल्ट एक्सेस मॉडिफायर अगर आपने यूज करा है किसी भी पर्टिकुलर वेरिएबल के पीछे या आपने कुछ नहीं वहां पे प्रोवाइड करा है, तो डिफॉल्ट के केस में आप सिर्फ उसको उस सेम पैकेज के अंदर ही एक्सेस कर पाओगे। लेकिन मैं चाहता हूं कि मेरे इन वेरिएबल्स को इस क्लास के बाहर कोई भी डायरेक्टली एक्सेस ना कर पाए, तो उसके लिए कौन सा एक्सेस मॉडिफायर काम आने वाला है? उसके लिए हमारे पास प्राइवेट एक्सेस मॉडिफायर काम आने वाला है, क्योंकि प्राइवेट ही इकलौता ऐसा एक्सेस मॉडिफायर है जो आपको ये कैपेबिलिटी प्रोवाइड करता है कि आप किसी भी डेटा मेंबर को इस तरीके से लिख सकते हो कि आपका वो डेटा मेंबर क्लास के बाहर एक्सेसिबल नहीं होगा, इवन उस क्लास के ऑब्जेक्ट से भी एक्सेसिबल नहीं होगा, इवन अगर उस क्लास को कोई दूसरी क्लास इनहेरिट कर रही है तो वहां पे भी एक्सेसिबल नहीं होगा। तो अभी मैं क्या करूंगा, मैं इनको तीनों तीनों के तीनों डेटा मेंबर्स को प्राइवेट कर दूंगा।
जैसे ही मैं यहाँ पे प्राइवेट लिखूंगा, प्राइवेट प्राइवेट एंड प्राइवेट, जैसे ही मैंने प्राइवेट लिखा, अब इस क्लास के ऑब्जेक्ट से, इस क्लास को इनहेरिट करने वाली किसी दूसरी क्लास से, या फिर कैसे भी मैं इन तीनों डेटा मेंबर्स को, इन तीनों वेरिएबल्स को एक्सेस नहीं कर सकता हूँ। डायरेक्टली मैं इनको नहीं एक्सेस कर सकता हूँ, ना मैं इनकी वैल्यू देख सकता हूँ और ना मैं इनकी वैल्यू सेट कर सकता हूँ प्राइवेट लिखते ही। अब क्योंकि ये डेटा मेंबर्स हैं, इनमें वैल्यू भी जानी जरूरी है, क्योंकि अगर मेरे को स्टूडेंट प्रॉपर चाहिए तो भाई उसका नाम भी होगा कुछ, उसकी एज भी होगी, उसका रोल नंबर भी होगा, और वो चीज़ें प्रोवाइड करेगा मेरा यूज़र कमांड लाइन के थ्रू या फिर जैसे भी आप कंसोल के थ्रू लेना चाहते हो। तो वो कैसे करेंगे? अब अब काम आएंगे हमारे Getter और Setter method. अब हम क्या करेंगे, एक मेथड बनाएंगे, या तो हम सबके लिए अलग अलग बना सकते हैं या फिर एक कंबाइंड मेथड भी बना सकते हैं। पहले मैं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको लिख के दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं कंबाइंड मेथड बनाऊंगा, लेकिन कोड में मैं सबके लिए अलग अलग मेथड बनाऊंगा, ठीक है। तो कोड भी मैं दिखाऊंगा आपको, पहले यहाँ पे देख लेते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे एक मेथड बनाता हूँ पब्लिक टाइप का, क्योंकि वही मेथड है जो सिर्फ बाहर एक्सेस कर सकता है कोई भी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पब्लिक करके एक मेथड बनाता हूँ, एक्सेस मॉडिफायर पब्लिक लगाया है तो इसको मैं कहीं से भी एक्सेस कर सकता हूँ, सिर्फ इसी मेथड को, ठीक है। Public void get details, get details नाम का मैंने मेथड बनाया। ये गेट डिटेल्स क्यों बनाया, क्योंकि यही वो मेथड है जो मेरे को सारी डिटेल्स यूजर को देगा, रिटर्न करेगा, ठीक है। और यूजर सिर्फ इसी मेथड को एक्सेस कर सकता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, पब्लिक वॉइड गेट डिटेल्स। अब क्योंकि मैं इन डेटा मेंबर्स को इस क्लास के अंदर तो एक्सेस कर ही सकता हूँ ना, तो मैं यहाँ पे गेट डिटेल्स नाम के मेथड के अंदर भी एक्सेस कर सकता हूँ। तो मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पे रिटर्न कर दूंगा या फिर प्रिंट कर दूंगा, फॉर एग्जाम्पल, क्योंकि वॉइड टाइप का है तो मैं प्रिंट कर रहा हूँ, प्रिंट नेम कोमा करके या कैसे भी कर लो, print name, print age and print roll number, ठीक है। अब यूजर जैसे ही गेट डिटेल्स नाम के मेथड को कॉल लगाएगा, उसको ये तीनों चीजें प्रिंट होके मिल जाएंगी। आप चाहो तो इनको रिटर्न भी कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये स्ट्रिंग टाइप का है, ये इंट टाइप का है, क्योंकि अभी मैंने कंबाइंड बनाया है इसलिए मैं यहाँ पे प्रिंट कर रहा हूँ, लेकिन मैं इनको अलग अलग बनाऊंगा तो इनके डेटा टाइप के हिसाब से ही मैं यहाँ पे जो मेरा मेथड होगा गेट मेथड, उसका रिटर्निंग डेटा टाइप लिखूंगा, ठीक है। ओके, ये तो बात हो गई मेरे गेट डिटेल्स की। अब बात करते हैं सेट डिटेल्स की, जो कि इनकी वैल्यूज सेट करेगा कस्टमर के लिए या फिर यूजर के लिए, ठीक है। तो देखो, अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे पब्लिक वॉइड एक मेथड लिखता हूँ, पब्लिक वॉइड सेट डिटेल्स, ठीक है। और ये क्या करेगा, ये डिटेल्स को सेट कर देगा। आ, ये क्या करेगा, ये तीन पैरामीटर्स लेगा, क्योंकि ये डिटेल सेट कर रहा है तो इसको ब्लैंक नहीं छोड़ेंगे हम। ये तीन चीज़ें लेगा, एक तो लेगा नेम, स्ट्रिंग नेम, comma int age and int roll number, ये ये चीज़ें लेगा, ठीक है। और इसके बाद ये क्या करेगा, ये तीनों आर्ग्यूमेंट्स लेने के बाद सेट कर देगा इनकी values, name equals to this dot name equals to name, ऐसी सेट की जाती है ना दिस कीवर्ड की हेल्प से, this dot age equals to age and this dot roll number equals to roll number, बस ये होगा। तो मेरे पास दो मेथड होंगे, गेट डिटेल्स और सेट डिटेल्स, जिनको यूजर एक्सेस कर सकता है, और इन्हीं मेथड की हेल्प से वो इन तीनों की वैल्यूज को गेट कर सकता है और सेट कर सकता है। ये बेसिक सिनेरियो Encapsulation का। Encapsulation में क्या हुआ, सब चीजें एक चीज के अंदर बाइंड हो गई, गेट डिटेल्स नाम के मेथड के अंदर मैंने बाइंड कर दी, या फिर इस क्लास के अंदर मैंने सारी चीजें बाइंड कर दी, एंड अब मैं सिर्फ यूजर को दो ही एंट्री पॉइंट्स दे रहा हूँ कि भाई अगर तेरे को चीजें गेट करनी है तो गेट डिटेल्स नाम का मेथड कॉल कर, और सेट करनी है तो सेट डिटेल्स नाम का मेथड कॉल कर। अब इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो कि एक बहुत बड़ा सा फोर्ट है, एक किला है, जिसके अंदर आपने सारी चीज़ें बंद करके, आपने सारी चीज़ों को उनकी अपनी अपनी जगह पे रख के, लाइक जहाँ पे रसोई घर है वहाँ पे आपने किचन सेटअप कर दिया, आपने जहाँ पे वेपन्स रखने का स्टोरेज रूम है वहाँ पे आपने वेपन्स रख दिए, जहाँ पे राज्यसभा लगती है वहाँ पे आपने राज्यसभा लगाई, वो सब करके आपने सिर्फ दो गेट्स दिए, दो गेट्स दिए कि भाई अगर आपको किले की किसी भी चीज़ को एक्सेस करना है डायरेक्टली तो आप कर ही नहीं सकते हो, आप सिर्फ इन दो गेट्स के थ्रू ही एक्सेस कर सकते हो, एक गेट है और एक सेट है, और दोनों के अलग अलग फंक्शनैलिटीज हैं, ठीक है। ये कुछ इस टाइप का हो गया, ठीक है। अब कोड की तरफ चलते हैं एंड तसल्ली से एक अच्छा सा Example देखते हैं कि यार कैसे ये एक्चुअल में काम कर रही है सारी चीज़, ठीक है। तो मैं यहाँ पे मेन क्लास के अंदर हूँ अपनी। अब मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे एक, आ, एक क्लास बना लेता हूँ स्टूडेंट नाम की, क्लास स्टूडेंट, ठीक है। स्टूडेंट नाम की क्लास बनी, तीन वेरिएबल्स वही बनाते हैं, string name, int age and int roll number, ठीक है। अब एक मेथड बनाता हूं मैं, क्योंकि अभी देखो अभी मैं क्या करता हूं, मैं अभी आपको दिखा देता हूं ये स्टूडेंट नाम की क्लास का ऑब्जेक्ट बना के यहाँ पे मेन मेथड के अंदर, मेन क्लास के अंदर, ओके। अब मैं इस ओबीजे को अगर मैं लिखूं ओबीजे डॉट, तो देखो मैं यहाँ पे एज नेम रोल नंबर इन तीनों को एक्सेस कर सकता हूँ, एज नेम रोल नंबर। हालांकि मैंने अभी यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं दी है तो ये मेरे को नल देगा। ओबीजे डॉट नेम अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करने की कोशिश करूँ, देखो इसने नल यहाँ पे रिटर्न करा है क्योंकि कोई वैल्यू नहीं है नेम के अंदर अभी। लेकिन हो क्या रहा है, मैं यहाँ पे ओबीजे डॉट नेम यानी इस नेम नाम के वेरिएबल को एक्सेस कर पा रहा हूँ, ठीक है। लेकिन अभी मेरे को ये एक्सेस ही बंद करना है सबसे पहले, तो मैं यहाँ पे पहले सबसे पहला काम क्या करूंगा, मैं इन तीनों को प्राइवेट कर दूंगा। प्राइवेट कर दूंगा तो होगा क्या, इसको मैं सिर्फ स्टूडेंट नाम की क्लास के अंदर ही एक्सेस कर सकता हूँ, बाकी बाहर किसी भी तरीके से एक्सेस नहीं कर पाऊंगा। मैं करूंगा प्राइवेट, ठीक है, ये प्राइवेट किया, इसको भी प्राइवेट करते हैं एंड इसको भी प्राइवेट करते हैं।
अब देखो यहाँ पे इसने एरर थ्रो कर दिया, यहाँ पे मेरा आईडी एरर दिखा रहा है, name has private access in student. अब मैं नेम को डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता हूँ स्टूडेंट नाम की क्लास के बाहर, तो इसको यहाँ पे हटा देते हैं। अब क्या करते हैं, क्योंकि मेरे को इनकी वैल्यूज भी सेट करनी है तो अब मेरे को इनके कोरिस्पॉन्डिंग यहाँ पे मेथड्स बनाने पड़ेंगे सेट और गेट वाले, ठीक है। तो सबसे पहले गेट वाले मेथड्स बना लेते हैं, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक मेथड बना बना लेता हूँ पब्लिक, क्योंकि रिटर्न टाइप नेम का स्ट्रिंग है, पब्लिक स्ट्रिंग गेट नेम। ये देखो गेट नेम उसने मेरे को खुद से दे दिया। गेट नेम ने क्या किया भाई, ये मेरे को गेट करके देगा इस नेम की वैल्यू, ठीक है। यहाँ पे गेट नेम नाम का मेथड बनाया और रिटर्न कर दूंगा मैं इससे रिटर्न नेम, ठीक है। ऐसी एक मेथड बनाएंगे एज नाम का, गेट एज, ओके। अब एक बनाते हैं public int get roll number, public int get roll number, ये रहा मेरा आईडी भी, मुझे इसको पता है मैं encapsulation कर रहा हूँ, इसलिए मेरे को पहले से पहले सजेशन दे रहा है, ठीक है। Okay, return roll number, okay, इतना काम हो गया। अब सेट के लिए मेथड्स बना लेते हैं जो इन वैल्यूज को सेट करेंगे, ठीक है। Getter methods हो गए हैं सारे, अब सेट बनाते हैं। पब्लिक स्ट्रिंग या फिर वॉइड बनाएंगे क्योंकि सेट सिर्फ वैल्यूज को सेट करेंगे। Public void set set name, ये रहा सेट नेम। और ये क्योंकि सेट करेगा तो जो वैल्यू आएगी, जो यूजर वैल्यू डालेगा उसको एक्सेप्ट भी तो करना पड़ेगा। स्ट्रिंग नेम एंड ये क्या करेगा, ये इस नेम को ऊपर वाले नेम में असाइन कर देगा, this dot name equals to name, ठीक है। अब एक और बनाते हैं public void public void set age, ये एज टाइप का इंट एज लेगा, okay, and this dot age equals to, ये भी बन गया। अब बनाते हैं हम पब्लिक सेट रोल नंबर, ये लेगा इंट रोल नंबर और ये this dot roll number equals to roll number, okay. तीनों मेथड सेट के हो गए और तीनों मेथड गेट के हो गए। अब मेरे को क्या करना है, मेरे को सिर्फ इस ऑब्जेक्ट की हेल्प से मैं ये सेट और गेट मेथड ही एक्सेस कर सकता हूँ, मैं इन डेटा मेंबर्स को डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। तो देखो मैं क्या करता हूँ, मैं पहले obj dot obj dot set name set, ठीक है। यहाँ पे मैं नेम पास करूंगा, मान के चलो नेम पास करते हैं हम राहुल, ठीक है। obj डॉट एज सेट करते हैं इसकी, अब सेट एज और एज पास करते हैं हम 21 and obj dot set roll number pass करते हैं ये रहा, और इसको पास करते हैं हम मान के चलो 1, ठीक है। अब गेट कर लेते हैं इनकी वैल्यूज को, obj dot get name.
गेट नेम, और यहाँ पे हम लोग इसको कर देते हैं close obj dot get roll number. Okay, मैं तीनों के तीनों सेट मेथड्स लिख चुका हूँ, तीनों के तीनों गेट मेथड लिख चुका हूँ, ठीक है। अब वो यहाँ से आ, सिर्फ रिटर्न कर रहा है, तो मेरे को इसे प्रिंट भी करना पड़ेगा, तो मैं इसको सिस्टम आउट प्रिंट एल कर देता हूँ। ओके, अब इसको रन करके देखते हैं। ये देखो राहुल 21 एंड 1। हुआ क्या यहाँ पे, इसने सेट नेम को कॉल किया और नेम सेट कर दिया राहुल, फिर एज को कॉल किया 21 एज सेट कर दी, रोल नंबर को कॉल किया 1 रोल नंबर सेट कर दिया, फिर उसने गेट नेम, गेट एज और गेट रोल नंबर को कॉल करके उनकी वैल्यूज को गेट करके प्रिंट करा दिया। ये हो रहा है। तो encapsulation ऐसे किया जाता है बेसिकली। मेन मुद्दा यही है कि भाई जो मेन मसाला है, मतलब वो चीज़ें जो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, आपका वेरिएबल का नाम एक्चुअल किस वेरिएबल के अंदर स्टोर्ड है वो वैल्यू, वो आपने छिपा ली, आपने वो सारी चीज़ें छिपा ली। आपने क्या किया, आपने उसको सिर्फ वो चीज़ें एक्सेस करने को दी जो जितनी उसके काम की थी, ठीक है। आपने चीज़ों को एनकैप्सुलेट कर दिया। तो ऐसे आप जो है encapsulation को अचीव कर सकते हो, ऐसे आप encapsulation का कोड लिख सकते हो java के अंदर। बस यही encapsulation है यार, इससे ज़्यादा कुछ भी और आपको एडिशनल ज़्यादा कुछ दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। इतना आपको समझ आ गया, ये कोर कॉन्सेप्ट है encapsulation का। अगर आपको ये समझ आ गया तो आप आगे का जो एनहेंस्ड कोड है या फिर अगर आप एक नेक्स्ट लेवल लेके जाना चाहते हो तो वो भी आप बड़े आसानी से कर सकते हो, ठीक है। बट ये आना समझ में ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आई थिंक आपको एक कोड समझ आया होगा, आपको एक कॉन्सेप्ट समझ आया होगा, एंड आई होप आपको encapsulation को लेके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर अभी भी आपके कुछ डाउट्स हैं तो प्लीज़ आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। I will be more than happy to reply all your comments. And thank you so much for watching the video. Video अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बने रहिए हमारे साथ ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। Thank you so much.